इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Samsung Galaxy S9 के उपर आप सभी लोगों ने S8 को देखा है S8 को जिस जिस में खरीद रखा है वह experience भी कर लिया होगा उन्होंने S8 एक Samsung का flexible device था अब जो इसका एक upgraded variant आने वाला है उसको S9 के रूप में जाना जाएगा तो दोस्तो हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं इसके कुछ आपको features बताएंगे जो की expected हैं और बहुती strong rumors हैं कि हाँ ये चीज आई जाएंगे Samsung Galaxy S9 में इस वीडियो को आप आगे देखते रहिए और आपको आगे कुछ अच्छे features सुनने को मिलेंगे सुस्तो जो पहरा rumor निकल क्या रहा है वो है in screen fingerprint scanner मतलब की S9 में आपको मिलने वाला है screen के उपर fingerprint scanner अभी तक आपने देखा हुआ कि smart phone की body के पीछे fingerprint scanner होता था या तो उसके side में button में fingerprint scanner होता था या नीचे उसके button में fingerprint scanner होता था लेकिन अब button की जहंजट खतम अब आपको inbuilt fingerprint scanner मिलने वाला है S9 में Samsung ने अभी recently में in screen fingerprint का एक patent book करवाया है मतलब की इन्होंने ऐसी technology पराप्त कर लिया है कि अब ये fingerprint को screen के अंदर लगा सके तो जो दूसरा है वो है इसमें आने वाला है latest snapdragon का 845 का processor दोस्तो अभी तक snapdragon का 835 का ही processor आप सभी लोगोंने witness किया OnePlus 2 अभी हमने recent में देखा उसमें भी 835 का processor था तो दोस्तो अब आने वाला है snapdragon 845 processor ये होगा अभी तक का सबसे high-end processor latest processor और सबसे powerful processor और इसमें बहुत सारी capabilities होगी जो आप इसके थूँ आप task को कर पा होगे तो दोस्तो एक और बहुत ही attractive feature या कहें कि एक attractive चीज जो आपको S9 के साथ में मिलेगी वो मिलेगा more screen to body ratio display मतलब कि आपने देखा होगा S7 में देखा होगा कि edge screen होता था लेकिन जो उपर के bezels थे वो बहुत चौड़े होते थे इतने इतने काफी करके आपने note 8 में भी देखा आभी recent में कि काफी कम bezels कर दिये हैं लेकिन bezel free बिल्कुल नहीं किया आज कल तो technology कहां से कहां पहुच गी और सारे फोनों में भी अब हर smartphone company यही कोसिस कर रही है कि bezel free करके दे इससे अच्छा user experience मिलता है और screen को देखने में आपको बहुत अच्छा मदद मिलने वाला है उस तो जैसे कि note 8 previous device है सेंसंग का उसमें हमने dual camera देखा था और S8 में dual camera नहीं था लेकिन सो S9 में dual camera आएगा और जो note 8 की तरह ही dual camera होगा लेकिन यहां पर काफी improved sensors इसमें दिये गए होंगे जिससे आप और अच्छी तरह से images को खीच सकते हो दोस्तों जो इसकी body होगी वो aluminium की होगी ऐसा की खबरे हैं कि iPhone के level वाली जिस तरह से iPhone ने बोला कि इसमें बहुत एक grade का aluminium लगा हुआ है उसी तरह से इसका aluminium body बहुत ही tough आने वाला है तो दोस्तों होप कि ये वीडियो आपको पसंद आए हो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो आप नीचे सब्सक्राइब का बटन है वहाँ जाईए उसको हिट करिए और मेरे से जोड़िये मैं ऐसे ही text related ने वीडियोज लात रहता हूँ धन्यवाद